और यहां पर आज हम पर आज पर आजिसी क्लास में पढ़ेंगे। पी राजिस्तान में जो भी नए प्रोग्राम लाए गए हैं वो और साथ ही साथ राजिस्तान के अलावा जो अलग जगह एग्जाम होंगी आपके उनके लिए भी CHO के NCQs यहां पर एड है यहां पर चलिए स्टार्ट करते हैं हम इस क्लास को लेकिन जो भी लोग अभी अपक स्टिया लेप पे जाके पेपर्स को पर्चेस कर सकते हैं या फिर डारेक्ट मेरे वाट्सप नमबर पर कॉंट्ग करके पेपर्स को ले सकते हैं को यहां पर जो पॉर्स्ट कोश्टिन है कि रहा इंद्रा गांधि न गड पर पोशन योज्युणा नौंच इन विज statement रिसने टील कि districts में योज्णा को किस राज्य में सुनुघ में राजिस्थान में मद्य प्रडेश में विहार में की उत्तरप्रडेश पे योज्णा आपके एक्जाम में आ सकती है इंद्रा गांधी मातरत पर पोशन योजना तो यह लॉट्ष की गई है अब ही रिसेंट में कहाँ पर राजिस्थान में अभी इस योजना के जो हम यह कह सकते हैं कि जो भी गवर्मेंट की स्कीम साथी करना होता है लेकिन अभी यहां पर इसको एस लाया गया है वेटे लॉंच किया गया लेकिन हैं है और यहां पर भी इसमें राजिस्तान के only चार जिलें हैं जो गवर किये जाएंगे औधाएपुर डूंगर्पूर बासवाड़ा और प्रतापगड राजिस्थान के चार डिस्टिक हैं जहां पर इस योजना को स्टार्ट किया जाएगा यदि आपको इसका बजट पूंचा जाता है और आप योजना जाके राजिस्थान गवर्मेंट की ऑफिसल वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं अभी इस योजना के लिए जो वेनिफीसियर्स प्रोफ हैं मा और बच्चा पोशन को पोशन से जो बच्चे और जो मदर हैं प्रेगनेंट लेडी से उनके लिए हैं पर योजना लाई गई है तो यह से योजना के माध्यम से बच्चे तथा माध दोनों में होने वाले कोपोशन को है जो ठीक किया जा रखाया गया है जिसमें 77,000 माहिल आये हैं जो यहां पर एदी वेनिफीसियर्स फीवेल की बात करें तो टार्गेट रखा गया है सुरुवात में कि 77,000 माहिलाओं को इस योजना का लाव है जो मिलेगा और उन लोगों के लिए हैं जो जो भी लोग फैमिली ब्लानिंग के के लिए सोच रहे हैं कि कम बच्चे हों तो यहां पर आपको इतना सवयाद नहीं रखना है और यहां पर आपको याद रखना है कि जो इंद्रा गांधी इंद्रा गांधी मात्रत्य पोशन योजना है राजिस्तान में लाई गई अभी टेस्टिंग के लिए लाई गई है अब यहाँ पर कितना amount दिया जाएगा तो यहाँ पर एक सबसे अच्छी condition है इस योजना को launch तो किया गया था 19 नवंबर 2022 को launch हुई थी 19 नवंबर 2022 को लेकिन अभी था के काम में स्टार्टिंग पर नहीं आई है इराजिस्तान का जो चिकिस्ता स्वास्तियम परिवार कल्यान विभागय उसने इसको launch किया है और जब जो विकास महिला एवन बाल विकास मंत्री भूपेश जी के द्वारा इसको launch किया ग शीके लेड़ी के पहला बच्चा ने वाल को स्योज्ञा का लाव है इसमें 6 जाल बच्छणी है जो पर आपको पहले बच्च्चे पर नहीं दूसरा बच्चछा होता है तो 6000 आपको तो बज़ट हुई थी और जब यहां पर 6,000 रुपए दिये जाने हैं यहां पर आपको एक साथ 186,000 रुपए नहीं दिये जाएंगे देश योजना कि आपको में चीज यांद रखने लॉंच ही राजिस्थान में दूसरा बच्चा होता है तभी उस जो प्रेगनेट लेडी उसको 6,000 रुपए मिलेंगे तो एक ही बार में आपको 6,000 रुपए नहीं मिलेंगे यह पैसे आपको मिलेंगे जब आप जाच करवाने जाते हैं एंट यह हॉस्पिटल में डिलेवरी कराते हैं तो आपको 1,000 मिलेंगे फिर बच्चे के जन में से 105 दिन तक यह अपने बच्चा डिलेवर हो गया है बच्चा होने के बाद बच्चे को बरावट टिंके लगवाए हैं तो 2000 मिलेंगे आपको पिर जब बच्चे 3 महींने का हो अपना इतब जाके आपको पूरे 6000 रुपे मिलेंगे ऐसा नहीं है कि आप जाके गवर्मेंट को लू बनाए और तीन-चार बच्चे पैदा कल लो clear? I hope आपको पूरी योजना समझ में आ गई हो कि आपको इस योजना के बारे में 4-5 चीजे में स्याद रखना है कि राजिस्थान की योजना है launch की गई है राजिस्थान में माँ और बच्चे को कुपोसंड से बचाने के लिए मा के लिए जो help है कितना दी जाएगी वेनिफीसर जो मा है 6,000 रुपर लेकिन एक साथ एक amount रुपर नहीं दिया जाएगा first, second, third, fourth करके दिया जाएगा और यह कैसे दिया जाएगा जब आप first अपने check-up के लिए गए तो 1,000 मिले दो बार आपने check-up करवाया तो 1,000 फिर मिले फिर आपने hospital में delivery कराई तो 1,000 मिल गए तो यह 3,000 तो आप बसूल सकते हैं सरकार से लेकिन फिर आपको 2,000 तब मिलेंगे जब आपने बच्चे के जो 6, 10, 14 weeks तक के vaccination है वो पूरे करवा दिये तब आपको मिलेंगे फिर एक हजार पर जब आपको last amount जो installment है 6,000 का last 1,000 बच्ते हैं जो जब आदी आपने बच्चे डिलेवर होने के बास से लेके 3 महीने की अंदर ही कोई family planning यह पर परिवार नियोजन का कुछ भी साधन है जो अपना लिया हो तो clear next question है आपर according to Indian public health standard for district hospital at least how many beds should be in each district with the population of 10 lakhs तो यदी यहाँ पर question है Indian public health standard के according IPHS exam में full form भी आपको आता है IPHS standard के according है जो यहाँ पर district hospital में कितने bed है जो होना चाहिए यदी 10 lakh population है वहाँ की तो 195, 300, 350 यह पर 50 तो कितने bed है जो होना चाहिए कहाँ पर जो Indian public health standard के according district hospital में district hospital में at least 300 bed है जो होना चाहिए कितना 300 bed है जो होना चाहिए तो यहाँ पर आपका अंसर क्या होगा 300 bed अब हम यहाँ पर देखेंगे कि district hospital में जो IPHS standard है आपको पूरा IPHS standard पढ़के जाना है अब यहाँ पर हम जो PHC, CSC और SC का भी देखते है कि कितने bed इंडियन public health standard के according है जो at least district hospital है यादिवा की जनता 10 लाख है तो at least 300 bed तो होने ही चाहिए अब हम यहाँ पर बात करेंगे primary health center sub center की तो यहाँ पर जो आपको yellow color से एक index दिख रहा है क्या है पी एचसी के लिए इंडियन public health standard के according आपको एदी एक्जाम में question आता है कि primary PS type A, PSC type B, PSC होती है तो कि इस तरीके से यहाँ पर इनको इस category में divide किया जाता है based on service delivery के कि कि कितनी delivery होती है case load क्या है मतलब कितनी delivery conduct हो रही है एक PSC में तो वो आपको बताएगा कि यह type A, PSC है यह फिर type B, PSC तो type A, PSC में क्या होगा with delivery load of less than 20 deliveries है नम month एक PSC में एदी delivery 20 delivery से भी कम होती है तो वो एक महिने में जो delivery होती है कितनी होगी 20 delivery से भी कम होती है तो वो type A में आगया है यहाँ पर जो PSC है फिर इसको अलग करीके से यह दि डिवाइड करने की बात करें case load के सासा distance की कि कौन सी PSC कितने distance पर है यह जदी essential standard PSC है तो without 24 Y7 services available होंगी फिर 24 Y7 nursing facilities होंगी 24 Y7 emergency hospital होंगी मतलब delivery के सासा क्या distance है next यहाँ पर आता है अबे देखिए चार्ट आपको याद रखना बहुत जरूरी है कि यहाँ का staff कौन होगा तो sub center यदि population coverage के साब से बात की जा रही है और यहाँ पर जो population दी हुई है वो आपकी जितने भी हिली travel area यहाँ पर सब को मिला के दी गई हो maximum population को count करके यहाँ पर पताया गया है actual में sub center की जो population यदि हम count करते हैं तो plan area की 5000 हिली travel के 3000 लेकिन maximum population के according sub center में यदि 5000 population है तो यहाँ पर beds की जरूरत नहीं पड़ती है single या फिर एक या दो bed होते हैं वही काफी है ना तो यहाँ से referral unit इसको माना जाता है यहाँ से सीधा PSC किया जाता है यदि कुछ समझ में नहीं आता है तो आप सीधा PSC वेज सकते हैं क्योंकि यहाँ कर important staff कौन होता है A&M worker इसलिए nowadays जितने भी sub center है वहाँ पर एक-एक CHO को appoint किया जा रहा है तो यहाँ पर 3000 population में bed capacity at least 6 bed होना चाहिए और एक PSC 6 sub center को cover करेगा ध्यान रखिए एक PSC 6 sub center को cover करेगा और PSC की जो referral unit मानी जाती है वो होता है CHC यहाँ पर PSC में एक doctor होना चाहिए 3 in the case of 24 I7 PSC 3 staff nurse यहाँ का आपको जो पूरा एक तरीके से हमें कह सकते हैं जो staff है वो आपको पता होना चाहिए स्टाफ infrastructure क्या रहेगा कितना स्टाफ होगा फिर CHC तो एक लाग वी सजार population के दी है तो यहाँ पर एक तीस बैड होना चाहिए एक CSC 3 PSC को cover करेगा और इसका फिर रिफरल होता है तालुक hospital तालुक का होता है district hospital तो district hospital है जो जनरली यहाँ पर minimum bed का है तो at least 300 होना चाहिए फिर based on population के दस लाग से भी ज्यादा population है तो यहाँ पर population के according जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि यह पर depend करता है population के हिसाब से फिर district hospital में पूरे सबसेंडर PSC CSC तालुक hospital ब्लॉक लेबल के जो भी hospital है उस सभी मरीज यहाँ पर आते हैं clear हो गया आपको आपको इसमें कोई भी confusion ना हो और यहाँ पर एदि आपको कोई भी doubt होता है तो आप मुझे message कर सकते हैं आइन स्वरी आई पी एचन आई पी अच्छ सर्वे को लेकर नेक्स्ट है आपका question वेन वास मग नेगा लॉंच्ट आपने मंद्रेगा की नाम से आपको योजना बहुत अच्छे से याद होगी तो यह कब लॉंच हुई थी option में हैं आपर 2004, 2005, 2006 या फिर 2002 में तो यह योजना लॉंच कब की गई थी महात्मा गांधी National Rural Employment Guarantee Act तो इसको कब लॉंच किया गया था 2006 में जनरल यह 2005 में आई थी लेकिन इसका functioning में स्टार्ट हो पाई थी 2006 में यदि एक्ट पूँचते हैं तो 2005 में इसके लिए पहले National Rural Employment Guarantee Act के नाम से जाना जाता था जिसमें लेवर, इंडिया लेवर लॉवर एंड सोसल सेक्योर्टी मेजर जिसमें राइट टू वर्क सभी को काम करने का अधिकार है जिसमें I think आपको साल के सौ दिन तक कुछ काम करना होगा आप लोग एक बार इसको पढ़ने मैंने इसमें only मनरेगा launch कब होई हो किसके लिए तो जो गरीब लोग मज़दूर लोग उनके लिए launch की गई थी ये उजना नेक्स्ट वन वन वस मेक इन इंडिया इनिसियेटिव लॉंच मेक इन इंडिया इनिसियेटिव कब लॉंच हुआ था दिसमबर 2013 में मार्च 2014 सेप्टमबर 2014 या प्र जून 2015 में तो मेक इन इंडिया लॉंच हुआ था सितमबर 2014 में कब सेप्टमबर 2014 में इसको लॉंच किया गया था मेक इन इंडिया में जो सेल्फ रिलाइंड कंट्री हमें अपने देश को अपने देश की बनी हुई चीजों प्रोवाइट करवाने को लेके था यहां पर यह 25 सितंबर 2014 को launch किया गया था, launch किया था प्राइम निस्टर नरेंद्र मोदी जी ने, जो की बार भी पंचवर्सी योजना चल रही थी, उस टाइम पे इसको launch किया गया था, last पंचवर्सी योजना थी है, जिसमें Make in India जो इनिसियेटिव लाया गया था next one, the top priority of जन्नी शुरक्षा योजना है, जन्नी शुरक्षा योजना, जन्नी शुरक्षा योजना, जन्नी शुरक्षा योजना, जन्नी शुरक्षा योजना है, जन्नी शुरक्षा योजना, तो यहां पर इसका main priority क्या है, top priority क्या है, decrease the fertility rate, reduce the birth rate, reduction of MMR, या फिर नन्नी शुरक करना है कम करना है जन्नी शुरक्षायोजना के लिए हम क्या कह सकते सेफ मदरोड के नाव से भी जानेंगे जो कि फ्रोल आई गई स्कीम थी 12 अप्रेल 2005 को इसके लिए लॉंच किया गया था और हम एमेमार को कम कैसे करेंगे मेटरनल मॉटलिटी रेट को हॉस्पिटल और इंस्टिउशनल डिलेवरी को बढ़ावा देके इसके तहत इस योजना के तहत जो भी लोग हॉस्पिटल में डिलेवरी कराएगा उसको कुछ अमाउंट भी दिया जाएगा कैस असिस्टेंट आपको एक्जाम में आता है कि वहीं आपको हस्पिटल लेके जाएंगे यहां पर तो आपको आसा वर्कर का पूछते हैं जो रूरल एरिया है तो वहां पर 600 रुपर फर्स्ट टू डिलेवरी में यदि तीसरा वच्छा होता है तो 400 चौता ही डिलेवरी होती है तो 200 रुप पांच में डिलेवरी के बाद आपको कुछ भी नहीं मिलेगा अर्वन एरिया में आसा वर्कर को ओली 200 रुपीज है जो दिये जाएंगे और यहां पर जो आपका अमाउंट है आपको सीधा चेक के थो आपके बैंक में जाएगा चेक दिया जाएगा आप उसको बैंक में ज कर जाएगी उसको अमाउंट है जो प्रोवाइट करवाया जाएगा अब यहां पर आपको लोग परफॉर्मिंग स्टेट भी आता है तो मैंने आपको पढ़ाया हुआ है तो आप लोग उसको भी एक बार पढ़ लेना नेक्स्ट वन इन विच यह एर नरहम वाउश या ल्ग इंडिया में कब launch हुआ था 25 में, 2008, 2004 या फिर 2007 तो नेशनल रूरल हेल्थ मिच हिन इंडिया में लॉंज किया गया था 2005 मे इसमें 2005 में, आपको यम का Question अता है, नेसनल अर्वन हेल्थ मिचान आता है नेक्स्ट यहां पर most important question NFHS stands for NFHS का full form क्या है National Full Health Status National Family Health Survey National Family Health Status FNFHS का full form होता है National Family Health Survey क्या है National Family Health Survey हर तीन साल में इसको conduct किया जाता है बट कुछ रीजन से continuous नहीं हो पारा है और यदि अभी तक का पूंचे 2020 तक पांच बार NFHS conduct हो चुका है पांच बार NFHS conduct हो चुका है जिसमें आपर जो National Family Health Survey किया जाता है इसमें तो यदि फर्स्ट की बात करते हैं तो पहला NFHS conduct करवाया गया था 1992 से 1993 के बीच में दो दो फेस में किया जाता है इसलिए हैं आप और वानवे से तेरानवे हैं 1992 तू नाइटी नाइटी त्री फिर सेकेंड हुआ था 1998 से लेकिंग नाइटी नाइन तक 1998 से 1999 तक थाइट हुआ था 2005 से 2006 के बीच में फिर फूर्थ हुआ 2015 से 2016 के बीच में और फिर फूर्थ हुआ था आपका 2019 से 2021 के बीच में आपका लास्ट एने फैजस कंड़क्ट करवाया गया था यदि आप से पूंचते हैं एट प्रिजेंट कौन सा एने फैजस कंड़क्ट हुआ है तो 2021 तक हुआ है आपका पांचवे नमबर का फिप्थ नमबर का एने फैजस कंड़क्ट करवाया गया है यहाँ पर किया क्या जाता है एने फैजस में लार्ज स्केल मल्टी राउंड सर्वे करवाया जाता है जिसमें घरगर जाके जो सर्वे किया जाता है और यहाँ पर त्री राउंड्स आप दे सर्वे हैब बीन कंड़केट सिंस फर्स सर्वे तो पुराने डेटा के अकॉर्डिंग है कि पहला सर्वे उल्ली सो बानवे से तेरानवे में हुआ था और अभी तक पांच बार सर्वे है जो हो चुका है और यहां पर पूरा जो मिनिस्ट्री ओफ हैल्स इन फैमली वेलफेर के तो इसको क्या किया जाता है कंडेक्ट करवाया जाता है साथ ही साथ इसमें जो आई आई पी है से इंटरनेशन इंस्ट्ट पर पॉपुलेशन साइंस यह भी आप जो इंडियन गवर्मेंट की है जो हैल्प करेगा तो यदि आपको टोटल अभी तक का पूंचें तो पांच बार हो चुका है लास्ट टाइम हुआ है नेशनल पॉपुलेशन पॉलसी और इंडिया में कब लॉंच की गई थी 2001 में, 2005 में, 2012 में, 2000 में, 2000 में, नेशनल पॉपुलेशन पॉलसी है जो इंडिया में लॉंच की गई थी 2000 में, 2000 में एन पीपी, सेंटर गवर्मेंट ने स्कोर लॉंच किया था सेकंड पॉपुलेशन पॉलसी थी इंडिया की जिसमें कॉंट्रसेप्टिव मेथट को बड़ावा देना हेल्थ अवेर्नेस के प्रति जागरुपता फैलाना है डिलेवरी और रेप्रोडक्टिव चाइड हेल्थ के लिए क्या करना है हमें और ज्यादा इनिसियेटिव लेन पूँचे तो 1983 में नेशनल पॉपुलेशन पॉलसी पूँचे तो आई थी आपकी कब 2000 में आपको याद रखना है वो नेशनल पॉपुलेशन पॉलसी के दि मायल स्टार्ट कहां से हुआ था तो बोर कमेटी से बोर कमेटी कब आई थी 1946 में फिर फैमिली प्लानिंग प्रो पॉपुलेशन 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 पॉलसी के दोजार में आई है था कि 2045 क्या करना है था नकीफ करना है फिर नकीफ पॉपुलेशन पॉलसी लाई के हो गई थी कि दीआ कितनी जहाlor जंता बढ़ रही है उसको रोकने के लिए गो पूल प में पहला देश था जब family planning program launch हुआ था एक्जाम में आता है तो इंडिया में family planning program launch हुआ था 1952 में यदि national population policy direct पूँच है कि कब आई थी तो 2000 ही आपको कहना है लेकिन starting points इसका हुआ था 1976 से फिर यदि आपको पूँचा जाता है कि जो latest population policy थी national first national population policy अप्रेल 1976 में आई थी इसमें वास एक ही चीज रखी गई थी कि minimum age है जो 15 से 18 साल तक लड़कियों की होना चाहिए और boys की 18 से की साल सकबट अभी इसमें कुछ change किये गए है फिर national population policy जो latest है 2000 की जिसमें अलग से कुछ change है जो add किये गए थे next one in which year national health policy in India was implemented इंडिया में national health policy कब आई थी अभी हमने national population policy पड़ी अभे national health policy 2002 में 2001 में 2007 में कि 2013 में national health policy national health policy कब आई थी इंडिया में 2002 में कब 2002 में इसका एम था कि superior health service हर एक age group में हर एक gender में हमें क्या करना है पूरे तरीके से जो भी age group है बिना किसी एक तरीके से हमें कह सकते हैं कि बिना किसी भी तरीके का रोक टोक के चाहें आप किसी भी age group के हो आपको इसका फाइदा मिलना national health policy का फाइदा आपको मिलना next नहीं हाँ पर NRHM covers तो NRHM में क्या क्या cover है जो किया जाएगा improve accessibility to quality health care for the rural population bridge gaps in health care facilitate decentralized planning in the health sector and फिर all of the above तो national rural health mission में सभी चीज़ें की जाएंगी क्या किया जाएगा इस सभी चीज़ें हैं जो की जाएंगी कि health care facilities सभी को जो भी rural area के लोग है उनको available होना तो health care के बीच में gap एक तरीके का उसमें NRHM एक bridge का काम करेगा जहां पर भी services नहीं पहुँच पा रहीं वहाँ पर पहुचाना rural area में और decentralized planning health sector में उनको complete करवाना तो क्या है इसका answer all of the above next one NRHM seeks to strengthen तो NRHM किसके लिए एक हमें कह सकते हैं कि तागत के रूप में strength provide कराने का काम करेगा private health care system में public and private health care system में public health care system में आफे none of these में तो national rural health mission यह इसकी private sector के लिए बिलकुल भी नहीं है यह public health care system के लिए जो government hospitals है उनके लिए ना कि जो बड़ी-बड़ी private hospitals है उनके लिए तो क्या है national rural health mission public health care system से आपर है जो उसके लिए मजबूत बनाने का काम खरेगा क्या एना रहें नेक्स्ट वन रिप्रोड़क्ट्रेंट चाइल्ड है वोज लॉंच इन विचियर तो रसी एच है रसी एच की दो फेस थी वह मांगे पड़ेंगे रसी एच और रिप्रोड़क्ट्रेंट चाइल्ड हैल्थ कब लॉंच हुआ था 1992 तो 1993 में 1997 से 1998 में 2005 से 2006 में 2012 तो 2013 में तो रसी एच प्रोग्राम में लॉंच हुआ था 1997 से 1998 के बीच में अब इसकी हम दोना फेस देखते हैं रसी एच फर्स एंड सेकें दोना एक्जाम में र रसी एच और चाइल्ड लाइल्थ वस्कूंशे तो 1997 से 1998 के बीच में लॉंच हुआ था अब यहां पर इसके कंपोनेंट्स क्या थे वही एक्जाम में आते हैं तो रसी एच की फेस फेस्ट रही हैं फेस टू रही है तो रसी एच फेस्ट फेस्ट के अलग हैं सेकेंड के अ यहां पर दो तरीके के थे एक थे क्लाइंट सेंटर अप्रोच दूसरा कम्टी पाइटी से पेस्ट इसके को मिलेगा फिर इसकी फेस्ट फेस्ट वह आई थी फस्ट अप्रेल 2005 को दूसरी phase जो एक अप्रल 2005 को आई थी इसका में नहीं रखा गया था कि maternal mortality और child morbidity को हमें कम करना है वो भी rural health care system में तो यहाँ पर जो major strategies थी इसकी एक थी essential obstetric care, emergency obstetric care और strengthening the referral system तीनों चीजें याद रखें, phase 2nd RCH की 1st April 2005 को लाई गई थी, फोकस किया गया था कि maternal mortality और जो newnatal mortality और mortality rate इसको हमें कम करना है कैसे करना है, पहले तो essential obstetric care के थो हमें institutional delivery को बढ़ावा देना है और जो delivery हो रही है वो इसकील birth attendant के द्वारा करवाई जाएं, फिर emergency obstetric care में यदि कुछ emergency case आते हैं तो उनको referral है जो किया जाएगा 1st referral unit, 1st referral unit क्या कहलाती है CST, वहाँ पर referral है जो किया जाएगा फिर जो referral system है, वहाँ पर भी जितने भी सुविदा हैं, उनको और जादा improve करना वो third point है आपर फिर इस milestone आपको याद कर लेना है कि क्या-क्या milestone रहे हैं, इस RCH phase के पहुँचने तक पहले आए national family planning program, 1951 में, फिर medical termination of pregnancy act आया, 1971 में फिर amendment act आया, recent में, तो MTP act केता है, कहीं कुचते हैं, कब तक की pregnancy terminate कर सकते हैं, तो 20 week की फिर आया EPI, expanded program on immunization, 1978 में, फिर इसके बाद इसी में कुछ और सोधार किया गया EPI में, फिर लाया गया 1985 में, universal immunization program और इसी के साथ साथ, national oral rehydration therapy program भी लाया गया था, याद रखना है आपको, universal immunization program के साथ साथ, national oral rehydration therapy program भी लाया गया था फिर after that आया CSSM, जो भी हमने RCH की phase में पढ़ा, इसी को आगे बढ़ा के है, जो RCH phase first लाई गई थी, फिर phase 2 आई, फिर NRHM आया, clear है Next one, QALY means QALY का मतलब क्या है, ये question MPCH के exam में आ चुका है Quality adjusted life year, quantity adjusted life year, quality accredited long youth, ये फिर ननवदीज, तो यहाँ पर इसका मतलब क्या होगा QALY का मतलब होता है, quality adjusted life year, जो डेले है, आपको आया था, डेले, MPV, आप में भी recent one जो paper हुआ है इसी साल, अभी present, कुछ दिन पहले ही answer कीज भी आ गई उनकी, और एक आता है Dallas QALY पूंचे तो quality adjusted life year, Dallas का मतलब है कि disability adjusted life year तो QALY standard in cost effectiveness analysis के लिए इसको use किया जाएगा, जो भी disabilities है, उनको लेके यहाँ पर use किये जाएगे तो यहाँ पर आपको एक बार पूरा खुद से ही पढ़ना है क्योंकि मैं लिए इनके full form बस आपको exam में आते हैं, तो इतना ही आपके लिए काफी है नेक्स्ट है आपर, the number of death per 1000 pupil per year means, number of death per 1000 pupil per year का मतलब क्या है, birth rate है, IMR है, death rate है कि ननब दीज है तो यह क्या कहलाएगा, तो यह कहलाएगा death rate, क्या है death rate, number of death, किसी specific कारण से, कुछ general reason से, हैदी death हो जाती है, selected population जो यहाँ पर बताई गई है, तो क्या कहलाएगा, death rate next one, probability of dying between birth and exactly 5 year of age expressed per 1000 live birth, तो यहाँ पर यह क्या होगा, probability of dying, मतलब मरने के chances है, जन में से लेके 5 साल तक की age group में, under 5 year age में, per 1000 live birth में, तो यह क्या है, worth rate है, under 5 mortality rate है, death rate है, कि ननब दीज, यह चीज क्या है यहाँ पर साफ साफ कहा है, birth से लेके 5 साल तक में, मतलब under 5 हो क्या है, 5 साल के पहले ही, 0 से 5 year के बीच में, जो बच्चे की death होती है, तो वो किस में आएगा, यदि 1 year तक होती है, तो infant mortality rate में आए, clear, लेकिन यहाँ पर कहा है, 5 years तक में, तो वो कहलाएगा, under 5 mortality rate, क्या है, under 5 mortality rate, next one, probability of dying between birth and exactly 1 year of age expressed per 1000 life birth, अभी हमने पताया कि 5 साल तक में, फिर यहाँ पर, dying between birth and exactly 1 year of age, question द्यान से समझे, पहले था कि 5 साल तक के एज ग्रूप में, फिर एक साल तक की एज ग्रूप में, तो वो क्या कहलाएगा, पर 1000 life birth में, birth rate, IMR, death rate की none of these, तो एक हलाएगा, आपका infant mortality rate, हर एक state की अलग-अलग infant mortality rate है, SRS data की according, तो आपको एक बार है जो पढ़ लेना है, as compared to previous data के, इस बार का data थोड़ा सा changes है, तो आपको याद रखना है, next one, the number of maternal death per 1000 women of reproductive age in the population, generally defined as 15 to 44 years of age means, यदी मदर की death होती है, 1000 women of reproductive age में, तो क्या कहलाएगा, maternal mortality rate, infant mortality rate, child mortality rate की none of these, एक हलाएगा, MMR, एक्जाम में MMR का denominator, नॉमिनेटर दोनपूर्ण से जाते हैं, next question है आपके लिए, the sum of neonatal deaths and fetal deaths, fetal death का मतलब still birth, मतलब uterus में बेबी की death हो जाए, per 1000 birth, sum of neonatal death, जो neonate baby हैं, उनकी death और fetal death को मिलाके अधिये 1000 population जो death होती है, जन्म होने के बाद इतनी भी counting निकलके आती है, वो क्या है, MMR है, perinatal mortality rate है, IMR है, कि 99 है, तो यह क्या है, यह कहलाएगा perinatal mortality rate, क्या है, perinatal mortality rate, mortality rate का मतलब, mortality का मतलब तो होता है death, अब यह देखिए, यहाँ पर आया है, आपको easily clear हो जाएगा, fetal death, fetal death का मतलब intra uterine death, और still birth, मतलब baby uterus में ही गरवास है, में ही उसकी death हो गई हो, at least 20 weeks का gestational period रहा हो, और कोई भी sign ना हो, कि यह जन्म के बाद है, जो बच्चे का है, नहीं, यह फिर हम यह कह सकते, still birth हो, क्या होगा, fetal death, neonatal death, जन्म लेने से लेके, 28 दिन तक एदी baby की death हो जाती, within 28 days के, तो वो कहला गा, neonatal death, फिर आता है, perinatal death, perinatal death का मतलब है, sum of fetal and neonatal death per 1000 life birth, best indicator है, perinatal care के लिए, यह हम कहें, तो वो क्या है, fetal death, neonatal death, perinatal death, यहां पर sum of fetal death, मतलब, जो 20 week तक का gestational period रहा है, उसमें यह तो death हुई हो, और neonatal death है, दौनों को जोड के, जो indicator निगल के आएगा, वो कहलाता है, perinatal death, फिर infant mortality rate है, तो वही number of death for 1000, death occur in the first year of life, दिए 1000 बच्चे उन्हें जन्म में लिया है, उन्में से एक साल के बीच में, जो death होती है, 1 year से कमेज के बच्चों की तो है, IMR under 5 होता है, तो under 5 mortality rate, maternal है फिर, next one, the sum of the age specific birth rate, 5 year age group between 10 and 49, for female residents of a specified geographical area, during a specified time period, तो यह क्या कहलागे, देखे कहा है, sum of the age specific birth rate, age specific birth rate है, जिसमें 10 से 19 शाल तक का age group है, जो include किया गया है, वो भी female का, तो यह क्या है, crude death rate है, birth rate है, total fatality rate है, कि ननद दीज है, तो क्या है, यह कहलाएगा, आपका TFR, और total fatality rate, at present India का TFR है आपको exam में पूंसते हैं, तो वो है 2, कितना 2, जो national level, जो SRS के तो और जो NFHS survey, national family planning का सर्वे है, 4 और 5 उसके according, जो अभी at present है, decline हुआ है, पहले 2.2 था, वाट अभी 2 है, आपको याद रखना है, TFR कितना है, 2 है, जो बचा हुआ है, नेक्स्ट यहाँ पर है, total fatality rate को calculate कैसे करना है, तो यह रहा, an estimated number of children born to each female of birthing age, 15-45 साल तक की age group age रही है, female की, इस age group में जो बच्चे जन में लेते हैं, total fatality के लिए number of children born, अब कितने बच्चे हुए हैं, और कितनी women की age 15-45 साल तक रही है, तो यहाँ पर उसको calculate करके क्या निकाला जाएगा, TFR, total fatality rate, next one, millennium development goals, target of maternal mortality rate in India is, जो millennium development goal है, इसके according एक पढ़ा हैं, तो sustainable development goal exam में आपको रखे हुए मिलते हैं, दो-दो question तक SDG से, ऐसे ही यहाँ पर, millennium development goal, millennium development goal के according, MMR हमें इंडिया की कितनी अचीब करनी है, millennium development goal में total 8 goal है, SDG में वह जो अलग हैं, तो यहाँ पर, यदि आपको SDG पूचा तो इसमें 17 goal हैं, लेकिन millennium development goal में only 8 goals है, तो यहाँ पर इसके according हमें MMR कितनी अचीब करनी हैं, 103, according to 2019 के data के, 2019 का जो data उसके according कितना target है MMR के इंडिया का, 103, और जो इसके 8 goal हैं, millennium development goal के वह कौन-कौन से हैं, Eradicate Extreme Poverty and Hunger, Achieve Universal Primary Education, Promote Gender Equality, Reduce Child Mortality, Improve Maternal Health, Compact HIV AIDS, Malaria and Other Disease, Ensure Environmental Sustainability and Development, पूरे जो 5 goal हैं, उनके बीच में, साथ goal हैं, पार्टर से करके सभी को अचीब करने में, help करना हैं, Next one, The state of being deceased or unhealthy within a population means, यह स्टेट जिसमें आप बीमार हो, या फिर कोई unhealthy situation हो, तो वो क्या कहलाएगा, Mortality, Morbidity, Fertility, या फिर ननब्दीज, तो mortality का मतलब तो होता है, सीधर death, मरना, Morbid का मतलब होता है, disease condition, तो क्या होई, Morbidity, Fertility का मतलब होता है, ऐसा age group, जो conceive करने की छमता रखता है, reproductive age group में हो, वो कहलाएगा, Fertility, तो यहाँ पर कहें, disease or unhealthy condition, तो उसको क्या कहेंगे, Morbidity, Next question है, In which year, consider year of great divide, तो year of great divide, किस year को consider किया गया था, Option में है, आपर, 1901, 1921, 1891, या फिर 1901, 1981, 1921, 1891, 1961, कोन से साल को, year of great divide के तौर पर है, जो consider किया गया था, तो great divide year के तौर पर माना गया था, 1921 को, 21 को, क्योंकि इस टाइम पर, जो population थी, एक consistent वे में रह गई थी, ना तो बढ़ रही थी, ना घट नहीं रही थी, इंडिया की population थी, एक constant वे में रह जाती है, तो उसको हम कहते है, year of great divide, और ये साल कौन सा था, 1921, जो Indian demography है, demography का मतलब क्या होता है, population की study की जाती है, जिसमें, तो great divide year कहा जाता है, कि जो population है, जो जनता की growth है, वो क्या हो रही है, ये सेमेंज रह गई है, तो उसको क्या कहा गया था, year of great divide, 1921 को, यदि आपको कहा जाता है, कि year of small divide, year of small divide, कौन से साल को कहा जाएगा, तो वो है 1951, 1951, लेकिन year of great divide क्या था, 1921, next one, child nutritional status, measured in terms of three anthropometric indicators, they are, बच्चों का जो nutritional status है, किन तीन anthropometric indicators पर है, जो check किया जाता है, stunting, fasting and underweight, mortality, morbidity and underweight, body mass index, morbidity rate and dependency ratio of 99, anthropometric indicator का मतलब होता है, कि बच्चों की height health है, जो किस base पर check की जाएगी, तो ये check किया जाएगा, किस पर, stunting, wasting and underweight, क्या है stunting, stunting का मतलब होगा, कि जो body की growth है, वो क्या हो जाएगी, stop हो जाएगी, एक ही जगाए fix होके रह जाएगे ना, तो बजन वड़े ना, height वड़े, फिर आता है, wasting, wasting का मतलब होता है, कि जो चीज आपकी body में, एक तरीके से हमें कह सकते हैं, कि जितने हो आप उतने पही, stop हो जाए और underweight, जो आपका age है, उसके according आपका वजन ना वड़ना, तो height, weight और आपका age के according, height रवेट दौनों ना वड़ना, तीनों चीजें किसके component से हैं, anthropometric measurement में आएंगे, आपके बच्चे के nutritional status के लिए, फिर इसमें आपका mid-up or an circumference, चेक किया जाएगा, साकिर टेप यूज किया जाता है इसके लिए, फिर बच्चे की height क्या है, क्योंकि इनी सब चीजों को चेक करके, बच्चों में हमको portion से बचा सकते हैं, nutritional deficiencies से बचा सकते हैं, next one, eligible couple register is maintained at, तो eligible couple register कहां पर maintain किया जाता है, sub center में, primary health center में, PHC में की district hospital में, eligible couple, eligible couple कौन कहलाते हैं, जो fatile age group के couple हो, female और male दोनों, अभी हाँ पर रजिस्टर कहां maintain किया जाएगा, sub center में, sub center की बात आती है, तो population सबको पता है, यहां की kit हैं, जो exam में पूछी जाती हैं, तो sub center में kit A, B, C, तीनों दीन जाती हैं, ती kit D पूछते हैं, तो वो PSC में दीन जाती हैं, फिर first referral unit की kit अलग हैं, तो first referral unit क्या है, वो CHC, community health center, community health center में, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, kit दी जाती हैं, तो यह क्यों दी जाती हैं आपको, kit F पूछ हैं, तो mini laprotomy set है, kit E पूछ हैं, तो laprotomy set है, IOD insight करने के लिए kit G रहेगी, वैसे क्यों के लिए kit H है, normal delivery के लिए कौन सी kit यूज करेंगे हम CHC में, तो वो होगा kit I, next one, three tier system of healthcare delivery, in rural area, in India is based on recommendation, three tier system इंडिया में लाया गया था, healthcare delivery system है, जो कि rural area में, तो इसको किसने recommend किया था, बोर committee ने, चड़ा committee ने, स्रीवास्ताव committee ने, कि बुद्लियार committee ने, तो यह चीज ने करवाई थी, किसने स्रीवास्ताव committee में, primary health center का पूछे तो आया था, बोर committee में, स्रीवास्ताव committee ने, जो three tier healthcare delivery system है, वो इन्होंने, इसको लाये थे, next one, elements of primary healthcare includes, all of the following except, तो सभी elements है primary healthcare के, किसी एक को छोड़ कर, option में हैं यहाँ पर, an educate supply of, safe water and basic sanitation, prevention and control of locally endemic disease, providing employment to every youth, immunization against major infectious disease, तो यहाँ पर primary healthcare में, सब कुछ किया जाएगा, जो नहीं किया जाएगा, वो क्या होगा, तो वो होगा, primary healthcare का एकाम नहीं है, कि हर एक youth को, हर एक नौजवान को नौकरी देना, एकाम आपके खुद के हाथ में, पढ़ोगे लिखोगे, तो आपको मिली जाएगी job, लेकिन एकाम primary healthcare का नहीं है, PST का नहीं है, next यहाँ पर देखिए, question दिया है, बहुत ही अच्छा question है, पंचायती राज सिस्टम, फ्री टैयार सिस्टम, और रूरल लोकल सेल्प गवर्मेंट, इन इंडिया, match the institution with level, तो यहाँ पर आपको match करना है, कि blaze level के लिए क्या है, स्वरी, पंचायत blaze level के लिए, रिष्टिक level के लिए, कि block level के लिए, कि पंचायत समीती किस के लिए, जिला परिसत किस के लिए match करना है, नीचे जोडी बना के लिखना है, तो पंचायत का फ्री टैयार सिस्टम होता है, वो किस के लिए है, तो पंचायत का फ्री टैयार सिस्टम, पंचायती राज है फ्री टैयार सिस्टम, ट्राइंगल से आपने पड़ा है मैंनी तो पंचायत पंचायत कहां के लिए होती है ब्लेज लेविल के लिए पंचायत समीती कहां के लिए होती है ब्लॉक लेविल के लिए जिला परिसत कहां के लिए होगा डिस्टिक लेविल के लिए तो यह तीन हो आप मिला सकते A का first ही रहेगा, B का third हो जाएगा, C का second हो जाएगा यहाँ पर यह देखिए जो healthcare system में delivery में इस तरीके से चलता है पहले आएगा national level से, पूरा central government से सभी चीज़ें authorized होंगी फिर वो state में आएगी, फिर state से district में, फिर district wise है जो divide की जाएगी तो district से जाती है, तो sub district और तारू का hospital जाएगे फिर यहाँ पर CSC, PSC, sub center, blaze health guide, ट्रेंड आईए, सभी रहेंगे फिर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ जो side में आप देख सकते हैं, सभी का population नों से की एक PSC किती population में होगा, एक CHC कितने में होगा और एक blaze health guide कितने में होगी clear है, next है है यहाँ पर आपका question, principal unit of administration in India is principal unit क्या है administration के लिए, center है, state है, district है की blaze है क्या रहेगा, तो यहाँ पर principal unit होगा district, क्या होगा, district principal unit of administration है, state, इंडिया में state के लिए क्या होगा, district head कौन कहलाएगा, administrative division of India next है है हाँ पर आपको match करना है, committees और कौन सी committee में कौन से work किये गए स्रीवास्ताव committee लिखी है, चड़ा committee है, गर्तार सिंग committee है, जंगल वाला committee है तो कौन सी committee ने कौन से काम किये है, वो नीचे आपको match करके बताना है तो first आता है स्रीवास्ताव committee, तो इन्होंने health guide को लेके है, जो अपने, जो भी initiative लिए थे स्रीवास्ताव committee में तो वो क्या थे, यो कौन सी committee में लिए गए थे, वो लिए गए थे आपके लेट टू दा creation of health guides, दूसरा आता है चड़ा committee, क्या है चड़ा committee, जो चड़ा committee में लिया गया था malaria workers to look after family planning work to, जो malaria workers है उनको family planning workers के तोर पर भी काम करना है फिर थी करतार सिंग committee तो इन्होंने, जो MPW है, इसके लिए काम किया था, जंगल वाला committee ने क्या किया था integration of health services, तो इसके according आप इसका screenshot ले लीजिए, यदि आपको याद नहीं होता है कि कौन सी committee ने क्या किया था next है, elements of primary health care includes, all of the following except, सभी primary health care के elements से किसी एक को छोड़कर an educate supply of safe water and basic sanitation है, providing essential drugs भी है, sound referral system और health education primary health care का elements तो नहीं है इनमेंसे वो कौन सा है, जो primary health care system का elements नहीं है, वो है यहाँ पर sound referral system क्या है, sound referral system next है, all of the following are pillars of primary health care except, तो यहाँ पर pillars है primary health care के, सभी किसी एक को छोड़कर equitable distribution, community participation, health education, intersectoral coordination, जो चार principle है, उनमेंसे एक कौन सा नहीं है, जो लिखे हुए है, तो वो health education क्या है, health education next one, alma attack conference was held in, तो जो alma attack declaration है, conference कब हुई थी 1948 में, 1956 में, 1977 में की 1978 में तो alma attack declaration, जिसके तहत है, जो प्राइमरी health centers और PST लाए गए थे प्राइमरी health care, तो कब हुई थी 1978 में, 1978 में health man power indicated by which of the following health man power है आपर, कितनी population में क्या राएगा option है, doctor 1 पर 3500 population, 3500 जलता पर एक doctor, A&M 1 पर less that, sorry, more than 1000 population, lab technician 1 पर 10,000 population, pharmacist 1 पर 1,000 population, एक health man power मतलब एक doctor हो गया, A&M होगी lab technician है, pharmacist हो गया, तो कितनी population पर है जो रहेगा, तो यहाँ पर lab technician का सही दिया हुआ है, एक lab technician पर 10,000 population के लिए रहेगा, यहाँ पर norm जोगी suggest करता है, government के थो, एक doctor होता है, 1000 जलता के लिए, यहाँ पर option में दिया था, 3500 इसलिए नहीं माग किया, दूसरा है, एक nurse, 1 nurse, 1 पर 500 population पास्तो जलता के लिए, एक health worker, male हो सकता है, female हो सकता है, तो 1 पर 5,000 population है दी ब्लेन एरिया है, तो 5,000 में यह, हिली ट्राइवल पाहाड़ी इलाका है, तो 3,000 में, free health assistant आता है, male, female में, दूसमें भी वही हिली ट्राइवल एरिया आएगा, 3,000 है तो यह, ब्लेन एरिया हमें, 20,000 जनता है दी पाहाड़ी इलाके में, तबे, Pharmacist होता है 10,000 जनता के लिए Lab Technician होगा 10,000 population के लिए आंगनवाड़ी बरकर होती है 400 से 800 के लिए आसा होती है 1000 जनता के लिए और 10 डाई होती है वन पर ब्लेज एक गाउ के लिए तो यह हो गया population norms Next one Function of PSCR Primary Health Center के क्या function है Referral Services प्रोवाइड कराना Family Planning और Referral Services देना Basic Laboratory Services प्रोवाइड कराना की All of these तो यहाँ पर सभी Services प्रोवाइड करवाई जाएंगी PHC में सभी Services प्रोवाइड करवाई जाएंगी Almata Declaration के तोटल जो At least 10 Services दी जाती है Medical Care, MCH जिसमें Family Planning भी होगी Safe Water Supply and Sanitation Prevention and Control of Locally Endemic Disease Collection and Reporting of Vital Esthetics Vital Esthetics का मतलब होगा की जो भी Death Rate हो गई Birth Rate हो गई IMR हो गई Ender 5 Mortility Rate पूरा Vital Esthetics कलेक्ट करके Report बनाना Health Education देना National Programs जो Health Programs उनके बारे में बताना Referral Services देना Training प्रोवाइड कराना Health Worker को Local DICE को Basic Laboratory Services प्रोवाइड करवाना है तो बेसिक क्या है India में Function है Primary Health की Centers के Next One Functions of Female Health Worker Include तो Female Health Worker का क्या काम है Visit 4 Sub-Center per month Collection of a Blood Sample Conduct 50% Delivery Chlorination of Water तो Female Health Worker का काम है कि At Least 50% Deliveries को Conduct करवाना करवाना Help करवाना Next One All of the following are State Responsibility for Health Accept सभी State की एक राज्य की जिम्मेदारी है Health को लेके किसी एक को छोड़कर Vital Esthetics Promotion of Research Research Center and their Health Bodies Prevention of Idol Traction Prevention of Communicable Disease एक जो राज्य सरकार है वो क्या काम सब काम करेगी किसी एक को छोड़कर तो राज्य सरकार जो इस्टेट गवर्मेंट है Vital Esthetics Collect करवाएगी Adulteration मिलावट हो रही है तो उसमें Help करेगी कि उसको बचाया जासा कि मिलावट सबी चीजों से कोई भी सामान बिकरा हो मिलावटी तो Communicable Disease को Prevent करने का काम करेगी लेकिन जो Research हो रही है Research Center में और जो अलग-अलग जगह Research हो रही है वो काम करना Health State Sorry, State Government का काम नहीं है Next one Which of the following is a new concept in Primary Health Care Primary Health Care का भी नया concept आया है तो वो क्या है Equitable Distribution Community Participation Qualitative Inquiry या पर Primary Health Care क्या है जो नया concept है Primary Health Care का वो है Qualitative Inquiry क्या है Qualitative Inquiry Next one Following are the jobs of Health Worker Male Male Health Worker के सभी काम है किसी एक कुछ Sorry, सब कौन से काम होंगे Male Health Worker के Sputum Collection O.R.S. Distribution DOTS का Supervision या फिर All of the above एक Male Health Worker सभी काम करेगा MP नब्डू तो यहां पर Sputum Collect भी करेंगे आप O.R.S. Distribute कराएंगे DOTS जो थेरपी दी जा रही है TP के मरीज में उसको भी Supervise कर सकते हैं Next is का अंसर आप लोग comment box में देंगे Which of the following is not the work of a female multi-purpose health worker Female multi-purpose health worker का क्या काम नहीं है Malaria Surveillance Distribution of Condor Immunization तो इसका अंसर आप लोग comment box में देंगे Next class को इसमें इसका अंसर बताय जाएगा और आप लोग comment जरूर कीजिए आपको class कैसी लगी Thank you for watching us Bye Bye